हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विवेक सक्सेना और इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ glip screen recorder app के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यह ऐप क्या है, इसको यूज कैसे करते हैं और इससे स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं, गेम रिकॉर्ड कैसे करते हैं, चाहे फ़ोन आपका टू जी बी रैम हो या उससे ज़्यादा हो या एट जी बी रैम हो, तो उन सभी लोग सभी चीज़ों के लिए बेस्ट सेटिंग क्या होगी इसके बारे में मैं बात करने वाला हूं। तो बने रहे इस वीडियो के साथ दोस्तों। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि गेमिंग से रिलेटेड इस चैनल पे वीडियो मिलने वाली है। तो सबसे पहले glip screen recording app को ओपन करते हैं और यहाँ पे गूगल अकाउंट और फ़ोन नंबर का ऑप्शन आ जाता है, तो आप चाहो तो लॉगिन कर सकते हो, अकाउंट बना सकते हो। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि नो लैग, आप किसी भी फ़ोन में इसको रिकॉर्ड करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ऊपर आपको राइट में स्किप साइनअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आपको जस्ट उस पर क्लिक कर देना है। ओके, आप चाहो तो गूगल अकाउंट से लॉगिन कर सकते हो, बट आपको स्किप कर देना है। अब यहाँ पे ऐप का जो इंटरफेस है, glip screen recorder app का इंटरफेस है, कुछ इस तरीके से आ जाता है, कैप्चर gaming clips, तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। इसके साथ साथ ये वाला यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डर का ऑप्शन है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। ओके, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगी। अब स्टैंडर्ड फुल रिकॉर्डर का ऑप्शन है, इसके साथ साथ यहाँ पे लैंडस्केप सेलेक्ट है, तो मैं लैंडस्केप में रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, मतलब गेम रिकॉर्ड करना चाहता हूँ। वीडियो सेटिंग है, ऑडियो सेटिंग है, सभी को हम अच्छे से समझते हैं। एडिशनल सेटिंग है। ओके, तो जैसे मान लीजिए मैं कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करना चाहता हूँ तो मैं वीडियो सेटिंग करूँगा। अब लैंडस्केप है, वीडियो सेटिंग में मैं चला जाता हूँ और यही ज़रूरी है दोस्तों। अब आपका फ़ोन यदि दो जी बी रैम का है या फोर जी बी रैम का है तो आप यहाँ पे मीडियम या हाई चूज कर सकते हो। ओके, जैसे मैं हाई चूज कर लेता हूँ तो यहाँ पे resolution सेवन ट्वेंटी पी रहेगा, उसके साथ साथ यहाँ पे फ्रेम रेट बिट रेट दस रहेगा। ओके, और फ्रेम रेट तीस रहेगा। अब दोस्तों मैं कस्टम पर क्लिक करता हूँ तो मैं अपने फ़ोन के लिए हाई क्वालिटी के गेम रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं सभी को हाई सेलेक्ट कर दूंगा। जिस तरीके से मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ, बस वन जीरो एट्टी पी रहेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे फ्रेम रेट तीस या साठ कर सकते हो। ये देख सकते हो मेरा फ़ोन एट जी बी रैम है, तो मैं इसके लिए बेस्ट सेटिंग किया हूँ। यदि आपका दो जी बी रैम रहेगा तो लो वाले पे करिएगा या मीडियम वाले पे। ओके, उसके साथ साथ यहाँ पे mute microphone, in game audio, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो जो मेरा यहाँ पे सेलेक्ट है in game audio and microphone, तो यहाँ पे मेरा जो वॉइस रहेगा ये भी रिकॉर्ड करेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे ये गेम की भी ऑडियो रिकॉर्ड करेगा। अब आप फोर नंबर पर सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से खुद एडजस्ट कर सकते हो वॉल्यूम। ओके, यहाँ पे ऑडियो जो गेम का ऑडियो रहेगा इसको कम ज़्यादा कर सकते हो, माइक का ऑडियो है ये भी कम कर सकते हो कि किस चीज़ की कितनी ऑडियो रिकॉर्ड करनी है। ओके, यदि आप चाहते हो कि आप अपनी वॉइस ना रिकॉर्ड करो तो in game ऑडियो पर सेलेक्ट रहने देना। ओके, फोर नंबर पर सेलेक्ट नहीं करना है, इस वाले पे सेलेक्ट कर देना है। ओके, मैं जैसे रिकॉर्ड करता हूँ तो गेम की ऑडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो इस पर रहने देता हूँ। यदि आप चाहते हो कि ओनली microphone की आवाज़ रिकॉर्ड हो, मीन्स आप जो खुद बोल रहे हो इसकी ऑडियो रिकॉर्ड हो, तो इस पर सेलेक्ट कर लेना। ओके, आप चाहो तो म्यूट कर सकते हो, बट दोनों चीज़ों को रिकॉर्ड करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, in game audio and microphone. Okay, तो मैं यहाँ पे internal audio only record करना चाहता हूँ तो internal पर सेलेक्ट कर दिया हूँ। अब उसके बाद लॉन्च रिकॉर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देख सकते हो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। इसके बाद आप रिकॉर्डिंग करने के बाद ऊपर देख सकते हो, ऊपर यहाँ पे शो होगा जब स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू रहेगी। आप गेम रिकॉर्ड कर सकते हो, चाहो तो BGMI record करो। मेरे पास लोगों के फेवरेट गेम है, जैसे कि यहाँ पे मैं फ्री फायर भी खेलता हूँ तो फ्री फायर का भी रिकॉर्ड करता हूँ, और कभी-कभी पबजी लाइट भी खेलता हूँ तो मैं उसको भी रिकॉर्ड करता हूँ। तो यहाँ पे आप जो भी चाहो रिकॉर्ड कर सकते हो। ओके, जो भी मैंने सेटिंग बताया है आप उस सेटिंग को चालू करोगे, लागू करोगे तो आपका फ़ोन बिल्कुल भी हैंग नहीं होगा। ओके, अब यहाँ पे जो भी रिकॉर्डिंग करोगे यहाँ पे शो होगा। जैसे मैंने कुछ भी रिकॉर्ड किया तो यहाँ पे शो होगा। ओके, आप ऊपर से डिस्कनेक्ट कर सकते हो इसको। अब दोस्तों एक बात याद रखना है आपको कि यदि आप गेम रिकॉर्ड करते हो तो आपको landscape मोड पे ही रहने देना है। ओके, आपको portrait मोड रिकॉर्ड नहीं करना है। जैसे आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो ये portrait मोड में है। ओके, तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों एक फ़ीचर और यहाँ पे है जो कि मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसी वजह से इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ। यदि दोस्तों आप 50 लाइक they देते हो तो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अब यहाँ पे क्रिएट मोन्टाज का ऑप्शन, तो यही वाला ऑप्शन है। यह ऑप्शन क्या है, इसको यूज कैसे करते हैं, अब आपको 50 लाइक इस वीडियो पे देना है और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे यूज करना है। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि glip screen recorder app को यूज कैसे करना है और गेम्स रिकॉर्ड कैसे करना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर सकते हो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपका कोई डाउट होता है या कोई सवाल होता है तो आप कमेंट करके पूछिए, मैं बताने की पूरी कोशिश करूँगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.